सो jujutsu kaisen का चैप्टर 234 फाइनली रिलीज हो चुका है, जहां पे गोजो वर्सेस सुकुना की फाइट ने एक काफी क्रेजी ट्विस्ट ले लिया है। बस साथ ही साथ हम लोग ये भी भूलते जा रहे हैं कि भले ही फाइट गोजो वर्सेस सुकुना की चल रही है, बट स्टिल केंजाकू जो कि एक बहुत ही बड़ा डील है पूरे जुजुत्सु काइजन के लिए, वो अभी भी बाहर घूम रहा है एंड पता नहीं वो कौन से अपने इविल प्लान को अंजाम दे रहा होगा। अब हम लोगों को ये भी नहीं मालूम कि सुकुना मेन विलन है या फिर केंजाकू मेन विलन है। अगर सुकुना मेन विलन है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि सुकुना उनके सामने है एंड कोई भी इविल प्लान शायद सुकुना क्या ही कर रहा होगा, बल्कि वो तो बिल्कुल सामने है, गोजो से फाइट कर रहा है। बट अगर केंजाकू मेन विलन निकला, काफी प्रॉब्लम में आने वाली है जुजुत्सु हायरी। So without wasting any time हम लोग डायरेक्ट चैप्टर की ओर बढ़ते हैं। सो, इस चैप्टर की शुरुआत होती है, हमें यूटा दिखाया जाता है एंड यूटा सब लोगों से ये कहता है कि मैं गोजो की मदद करने जा रहा हूं एंड मैं इस फाइट को ज्वाइन कर रहा हूं। जहां पे कुशिमो ये कहता है कि तुम्हें इनकी फाइट को बिल्कुल भी इंटरफेयर नहीं करना चाहिए और वैसे भी ये मत भूलो कि अगला ओपोनेंट तुम नहीं मैं होने वाला हूं सुकुना। जहां पे हकारी कुशिनो के बात से बिल्कुल सहमत था और वो कहता भी है कि हमें इन दोनों की फाइट को इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। यहाँ पे यूटा इसका रिप्लाई करता है कि क्योंकि अब सुकुना का डोमेन एक्सपेंशन काम नहीं कर रहा है, तो अगर मैं और रीका उस फाइट में एंटर करेंगे तो हम लोग बहुत ही ज्यादा मदद कर सकते हैं गोजो की। यहाँ पे माकी एकदम से कूदती है और वो ये कहती है कि अगर अगला जो ओपोनेंट कूदने वाला है वो मैं होने वाली हूँ, कोई भी नहीं। जहां पे माकी एक चीज को पॉइंट आउट करती है, अगर हम स्टिल सुकुना से ये फाइट जीत जाते हैं तब भी केंजाकू तो बाहर ही रहेगा, तो केंजाकू से भी हमें आगे जाके डील करना है। जहां पे इतादोरी यूजी यूटा की बात से कंप्लीटली सहमत होता है एंड वो कहता है कि I think Yuta को उस फाइट में उतर जाना चाहिए क्योंकि ये फाइट अब थ्री ऑन वन में बदल चुकी है। सो अगर यूटा गोजो की मदद करता है तो गोजो के लिए काफी बड़ी हेल्प होने वाली। जहां पे कुसुकाबे ये कहता है कि तुम लोगों को ये चीज समझ में नहीं आएगी बच्चों, अभी बिल्कुल शांत रहो। इसका सेंस मतलब ये था कि अगर सुकुना वर्सेस गोजो की फाइट चल रही है, अगर गोजो सुकुना को हरा देता है तो हमें गोजो ने हमको बैठा के इसलिए रखा है ताकि हम केंजाकू के साथ डील कर पाए। जहां पे हकारी कहता है कि मैं इस बात से बिल्कुल सहमत हूं, हमें अभी अपना ट्रम्प कार्ड को बचा के रखना चाहिए केंजाकू के लिए। जहां पे कुसुकाबे ये कहता है कि यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा चांस बन रहा है कि हो सकता है ये फाइट गोजो जीत जाए। जहां पे यूटा बोल रहा होता है कि मुझे इस फाइट में एंटर करना है, जहां पे हकारी बोलता है कि तुम लोगों को ये समझना चाहिए ये फाइट सिर्फ स्टिल वन ऑन वन ही चलेगी, गोजो बिल्कुल भी नहीं चाहेगा कि तुम इस फाइट को इंटरफेयर करो क्योंकि आफ्टर ऑल गोजो अभी सबसे ज्यादा एंजॉय कर रहा है अपनी लाइफ में। आखिरी बार उसने सिर्फ टोजी फुशिगुवारा के खिलाफ ऐसी फाइट को एंजॉय किया था। जहां पे नेक्स्ट सीन में हमें अजीतो मोरागा एंड गोजो की फाइट चलती हुई दिखती है, जहां पे मोरागा डायरेक्ट गोजो के ऊपर अटैक करने पहुंच जाता है, but still Gojo is somehow to manage to dodge it and वो डायरेक्ट अजीतो के ऊपर एक ब्लैक फ्लैश जड़ देता है एंड जिससे अजीतो को घंटा भी फर्क नहीं पड़ता है। फिर अजीतो एंड मोरागा डायरेक्ट फिर वो दोनों एक साथ गोजो के ऊपर अटैक करना चालू कर देते हैं। जहां पे गोजो एक चीज को रियलाइज करता है कि अजीतो बहुत सारे अलग अलग शिनिगामी से मिलकर बना है, लाइक फ्रॉड, टॉड, डियर, एलिफेंट, इन सबको मिला के अजीतो बना हुआ है। एंड अजीतो ने अभी तक उसकी इन्फिनिटी को अडेप्ट नहीं किया है, सो गोजो को अजीतो को जल्दी से जल्दी एलिमिनेट करना होगा ताकि उसके पास इस फाइट में थोड़ा सा चांस बचे। जैसे ही वो सारी चीजों को सोच रहा होता है, गोजो तुरंत मोरागा गोजो के ऊपर अटैक कर देता है, बट गोजो इस चीज को फिर से डॉज कर देता है। जैसे ही वो इस चीज को डॉज करता है, वो डायरेक्ट अजीतो के ऊपर एक किक को लैंड कर देता है, जिसका इंपैक्ट ना ज्यादा होता है कि अजीतो तुरंत पीछे ढकेल जाता है। अब गोजो ने अपना पूरा कंसंट्रेशन बिल्कुल टोटली अजीतो के ऊपर बना के रखा है, वो उसको तुरंत एक हिट जड़ भी देता है। फिर गोजो को ये रियलाइज होता है कि सुकुना शेडोज में छुपा हुआ है, क्योंकि ये सुकुना को भी मालूम पड़ चुका है क्योंकि अगर वो अब गोजो की किसी और इन्फिनिटी से अटैक खाता है तो शायद सुकुना बच ना पाए। सो वो इसलिए डायरेक्ट शेडोज में छुपा हुआ है ताकि मोरागा को उसका एक अपर हैंड मिले एंड मोरागा ही गोजो को फिनिश ऑफ कर दे। फिर मोरागा को एक आवाज सुनाई देती है जो कि सुकुना की होती है। सुकुना मोरागा को प्रेस कर रहा होता है कि अब तुम मेरे पपेट हो, मैंने तुम्हें समन किया है तो तुम सारी ताकत अब मेरे लिए यूज करोगे। सो वो ये कहता है कि जितनी भी तुम पे ताकत है ना, मुझे उसका एक डेमोन्स्ट्रेशन दो। ये कहता है कि show me what you got, and एकदम से मोरागा का व्हील एक बार स्पिन करता है एंड अगले सीन में गोजो का राइट हैंड स्लैश हो जाता है, जहां पे सुकुना इस चीज को देख के काफी खुश होता है। बट गोजो के कलीग्स उनकी तो फट के हाथ में आ जाती है और लिटरली जहां शोको तो इतनी तेज चिल्लाती है कि वो ये चीज को मेंशन करती है कि गोजो की रिवर्स कर्स टेक्निक काफी लो हो चुकी है, इस लेवल इस अमाउंट से गोजो अपने हाथ को कभी भी हील ऑफ नहीं कर पाएगा। एकदम से मोरागा गोजो की तरफ बढ़ रहा होता है, बट एकदम से शेडो से सुकुना निकलता है एंड वो डायरेक्ट गोजो की मुंह पे एक एक लैंड कर देता है, जिसका इंपैक्ट इतना ज्यादा होता है कि गोजो लिटरली बिल्डिंग को तोड़ते हुए गिरता है। एकदम से अजीतो गोजो की बैक पे आ जाता है एंड डायरेक्ट एक पंच लैंड कर देता है, बट गोजो फिर से खड़ा हो जाता है एंड ये कहता है कि तुम्हारा होना यहाँ पे लाजमी बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पे गोजो मोरागा को साइड में हटा के एक किक से वो अपने ब्लू मैक्सिमम आउटपुट का 100% यूज करता है, जो कि अजीतो की फाड़ के रख देता है। अजीतो इतने टुकड़ों में बट जाता है कि उसके चीथड़े भी दिखाई नहीं दे रहे होते। फिर नरेटर इस स्टोरी को आगे बढ़ाता है एंड वो ये कहता है कि गोजो का होलो होलो टेक्निक पूरे शिबुया को तोड़ते हुए वहां से निकल गया एंड इसी के साथ ये चैप्टर खत्म हो गया। अब आप मुझे नहीं मालूम कि गोजो के दिमाग में अब क्या चल रहा है एंड गोजो अब इस चीज से कैसे आगे बढ़ेगा, क्योंकि अभी भी सुकुना एंड मोरागा जिंदा है। एंड सबसे बड़ी बात तो ये है कि मोरागा तो ऑलरेडी गोजो की इन्फिनिटी से अडेप्ट। अब क्योंकि गोजो अपना राइट हैंड भी खो चुका है, तो मुझे कोई पॉसिबिलिटी नजर नहीं आ रही कि गोजो लिटरली इन दोनों को एक साथ हरा पाए या फिर एक एक करके भी हरा पाए। अगर सुकुना मोरागा को हराने में कामयाब भी हो जाता है तो भी उसको सुकुना के साथ डील करनी है। अगर मैं गोजो को एक वर्ड में डिफाइन करूं, बैड एस, क्योंकि स्टिल गोजो का हाथ कट चुका है बट वो स्टिल अजीतो को हराने में कामयाब रहा। मैं इस चीज का बहुत बेसब्री से इंतजार कर रहा हूं कि इस फाइट का विनर कौन निकलेगा। तो let's see कि नेक्स्ट चैप्टर यहाँ पे क्या आउटपुट देता है हमें। सो मैं मिलता हूं आपको एक और जुजुत्सु काइजन के वीडियो के ऊपर। जब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमारे पीक फिक्शन को एंजॉय कर सकते हैं। मैंने काफी अच्छी जुजुत्सु काइजन की प्लेलिस्ट बना के रखी है, चेकआउट करिए उसको। मैं मिलता हूं आपको एक और ऐसी जुजुत्सु काइजन के चैप्टर के ऊपर। अंटिल सायोनारा।